अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सूखे झींगे और hari pyaaz ki sabji. बिल्कुल महाराष्ट्रियन स्टाइल में आज मैं इसे बनाऊंगी। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इसकी रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन गरम किया है। पैन में मैं ऐड करूँगी एक कप यहाँ पे झींगे लिए हैं मैंने, ये ड्राई वाले, छोटे वाले। तो इसे मैं एक से दो मिनट के लिए हल्का सा रोस्ट कर लूँगी जब तक ये ब्राउन हो जाए। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। तो मैं फ्लेम को ऑफ़ कर लूँगी और इसे मैं गर्म पानी में डालकर दो से तीन मिनट के लिए रख दूँगी। और जब तक मैंने यहाँ पे सेम पैन में टू टेबलस्पून तेल गरम किया है और इसमें मैंने ऐड किया है प्याज। hari pyaaz का जो वाइट पार्ट होता है वो मैंने इसमें ऐड किया है। एक मिनट के लिए इसे फ्राई करेंगे। और फिर यहाँ पे मैंने झींगे को पानी से निकाल दिया है और इसका जो एक्स्ट्रा पानी था वो स्क्वीज़ आउट कर लिया था और इसमें मैंने झींगे ऐड कर लिए हैं और इन्हें भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। और जब ये फ्राई हो जाए तो मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक और लहसुन का पेस्ट अराउंड हाफ़ टी स्पून और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे एक मिनट के लिए। जब ये फ्राई हो जाए तो मैं इसमें ऐड करूँगी नमक हाफ़ टी स्पून। इसमें झींगों में ऑलरेडी नमक होता है तो मैंने यहाँ पे बहुत कम नमक ऐड किया है। फिर मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड किया है। हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद मैंने इसमें ऐड किया है लाल मिर्च का powder around one and half teaspoon. आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा इसमें ऐड कीजिए। और फिर इसे फ्राई कीजिए एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। जब ये फ्राई हो जाए तो आप इसमें ऐड कीजिए पानी। ज़्यादा पानी आपको इसमें ऐड नहीं करना है, around two to three tablespoon जितना पानी ऐड करना है। पानी ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से एक बॉयल आने तक पकाइए और फिर आप इसमें ऐड कीजिए hari pyaaz की पत्ती। तो ये सारी hari pyaaz मैंने इसमें ऐड कर दी है और इसे हम अराउंड एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे, एक से दो मिनट के लिए, जब तक जो पानी है अच्छे से सूख जाए। तो फिर आप यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड, इसका जो पानी है अच्छे से सूख चुका है और ये सब्ज़ी भी अच्छे से पक चुकी है। तो ये बिल्कुल रेडी हो गई है सर्व करने के लिए। आप इसे गर्मा गर्म चावल की रोटी, ज्वार की रोटी या आप इसे गेहूं की रोटी के साथ सर्व कीजिए। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।